Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको बताऊंगी बिना केक स्पॉन्ज और बिना नोज़ल के हम केक डेकोरेशन की प्रैक्टिस, आइसिंग की प्रैक्टिस कैसे कर सकते हैं, जिसके लिए मैंने एक केक टिन लिया है और अपने टर्न टेबल पे थोड़ी सी क्रीम लगा रही हूँ, जिससे कि मेरा केक टिन स्टिक हो जाए, हिले नहीं। बस कुछ नहीं करना है, हमने क्रीम को डालना है, इवनली पैलेट नाइफ़ की हेल्प से स्प्रेड करना है और साइड पर फिर हमने अपनी क्रीम लगानी स्टार्ट करनी है। वीडियो मैंने थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करा है ताकि वीडियो लंबी ना हो। अब साइड वॉल्स पे मैं क्रीम लगा रही हूँ। अगर आपका टिन थोड़ा सा लगे कि नहीं चाहिए कर पा रहे हैं आप आइसिंग, हल्का सा अपना थंब देके उससे आप सपोर्ट दे सकते हैं। बस साइड वॉल्स पे भी हमने क्रीम को लगा लिया अच्छे से। उसके बाद हम इसके ऊपर स्क्रैपर यूज़ करेंगे। ये साइड्स वॉल पर हम स्क्रैपर को यूज़ कर रहे हैं। कितने अच्छे से देखो हमारी आइसिंग हो रही है। साइड्स वॉल पे हमारे स्क्रैपर यूज़ हो गया। अब हम अपना पैलेट नाइफ़ क्लीन करेंगे और ऊपर से शार्प एजेस दे देंगे। इस तरह से ये हम अपने शार्प एजेस देंगे। अब देखो फ्रेंड्स, ये थोड़ी सी क्रीम हट गई। इसकी भी ट्रिक मैं अभी आपको आगे दिखाती हूँ कैसे इस एरिया को हमने कवर करना है। थोड़ी सी क्रीम उठाई, बिल्कुल लाइट हैंड से लगा के राउंड घुमाते हुए पैलेट नाइफ़ को लाइट हैंड से बाहर निकाल लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छी हमारी आइसिंग हो गई है। साइड से मैंने टर्न टेबल क्लीन कर लिया। अब मैंने एक पाइपिंग बैग में कोई भी कलर की आप क्रीम फिल कीजिए, वी कट करके पाइपिंग बैग को कट करना है। जो आप वी कट करेंगे दोनों साइड से इक्वल होना चाहिए। अब क्या करेंगे, सबसे पहले हम इस पर साइड्स बॉर्डर देंगे। साइड्स बॉर्डर देने के लिए आप देखिए मैं कैसे करती हूँ। वीडियो अगर मेरी पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। अब ये साइड्स पर से देखिए मैंने कैसे कितना अच्छा ये मेरा बॉर्डर बनता हुआ आ रहा है। बिना नोज़ल के भी हम डेकोरेशन कर सकते हैं। सेम इसी तरह से नीचे से भी हम इसमें बॉर्डर दे देंगे। ज़रूरी नहीं है कि हमें ऑलवेज़ केक ही बनाना है और उसी के ऊपर हमने अपनी आइसिंग करनी है। दोनों तरफ से हमने ऊपर नीचे से बॉर्डर दे दिया। अब हम रोज़ नेल लेंगे, क्रीम का एक बेस दिया और इसी पाइपिंग बैग से हम फ्लावर्स बना रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं कैसे फ्लावर्स बना रही हूँ। इसी तरह से आप भी फ्लावर्स बनाएंगे। जितना बड़ा छोटा करना है आप कर सकते हैं। सीज़र की हेल्प से इसे उठाकर फिंगर का सपोर्ट देके हम अपने फ्लावर को नीचे रख देंगे। अब चॉइस आपकी है कि आपने एक फ्लावर लगाना है, दो लगाने हैं, तीन लगाने हैं। मैं यहाँ पर तीन फ्लावर्स लगा रही हूँ। दो लगा दिए, एक और बनाती हूँ जिससे थोड़ा सा अभी एक खाली खाली लग रहा है। ये कंप्लीट हो गया। अब इसको थोड़ा सा और डेकोरेशन मुझे जैसे करनी है तो इस पर मैं थोड़े से सिल्वर बॉल्स डाल दूँगी, बीच में थोड़ा सा रेंडमली डाल दूँगी। देखिए बिना केक स्पॉन्ज और बिना नोज़ल के भी हम केक डेकोरेशन प्रैक्टिस कर सकते हैं।
होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो चैनल को फिर से मैं कह रही हूँ कि लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।